तो आज मिलवाने वाला हूं एक ऐसे ब्रांड से जो इंडियन मार्केट में धूम मचा के रखी हुई है और इतनी सारी बाइक्स उनकी आती हैं हर सेगमेंट में 125 सीसी में, 200 में, 250 में, 390 में इतनी सारी बाइक्स आती है। तकरीबन 10 मॉडल इंडियन मार्केट में आते हैं और वो बाइक्स अपने यूनिक कलर और पावर परफॉर्मेंस के लिए जानी जाती है। मैं बात कर रहा हूं केटीएम की और आज मैं आ चुका हूं केटीएम में। मैं आप लोग को दिखाने वाला हूं कि केटीएम में कितनी बाइक्स आती हैं, उन बाइक के क्या features मिलते हैं, कितने प्राइस पर वो बाइक्स आती हैं, क्या engine पावर परफॉर्मेंस मिलती है, क्या मिनिमम डाउन पेमेंट रहेगी, कितने पर आप लोग उन बाइक को खरीद सकते हैं। तो अगर आप लोग प्लान कर रहे हैं नई केटीएम की बाइक तो आज की इस वीडियो में सारी डिटेल शेयर करने वाला हूं। आप लोग घर बैठे बैठे सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। केटीएम के अंदर कौन सी बाइक है, क्या डिटेल्स उसके अंदर मिलती है, सारी डिटेल जानेंगे आज की इस वीडियो में मेरे साथ। तो मेरा नाम है Faraz और आइए आज हम लोग बात कर लेते हैं केटीएम की इंडिया की 2024 में price list के बारे में। तो हमारे साथ आ चुके हैं राकेश भाई और आज हम लोग बात करने वाले हैं केटीएम की सभी price list के बारे में। कैसे हैं राकेश भाई?
बढ़िया सर,
थैंक यू हमें अपना टाइम देने के लिए।
thank you.
तो आज हम लोग बात करेंगे सबसे पहले किस बाइक से,
R C one twenty five से स्टार्ट करते हैं।
R R C one twenty five से बात करते हैं। क्या खासियत है, यूएसपी क्या है, टॉप हाईलाइट्स क्या है इस बाइक की?
मेन तो यूएसपी यही है कि सुपर बाइक वाली जो पूरी फील है, पूरा एर्गोनॉमिक्स वही मिल जाता है आपको।
ठीक है, ठीक है,
आरसी, आरसी एट से इंस्पायर्ड इसका जो डिज़ाइन है जो आपको 125 सीसी में मिल रहा है।
ठीक है, हम्म,
ओवरऑल इसके ब्रेक्स और बाइक के जो एर्गोनॉमिक्स है, बिल्कुल आपके जो बड़ी बाइक्स होती है, बिगर बाइक्स वाला फील मिलता है इसमें आपको, स्पोर्ट्स बाइक वाली, ठीक है।
सुपर स्पोर्ट्स वाली, हम्म,
प्लस आपको engine, ब्रेक्स कैपिलर्स हो गए, आपके शॉकर्स हो गए, ये आपको काफ़ी प्रीमियम मिल जाता है, एक प्रीमियम लुक मिल जाता है।
ठीक है, हम्म,
प्लस आपको इसमें जो आपको क्लिप ऑन हैंडल बार मिल जाता है वो काफ़ी अट्रैक्टिव है और इसकी हैंडलिंग काफ़ी अच्छी है।
ठीक है, हम्म,
देन इसमें जो आपको एलसीडी मीटर मिल जाता है जो काफ़ी अच्छे, काफ़ी सारे इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करता है। कर्व रेडिएटर मिल जाता है, ठीक है। Six speed gear box, liquid cooling engine मिल जाता है।
ठीक है,
रेडियल टायर्स मिल जाते हैं जो इस प्राइस टैग में और इस सीसी में सबसे बड़ी बात है। डेढ़ सौ एम एम का फुल्ली रेडियल टायर्स पीछे मिलता है सेवनटीन इंच सेक्शन में, वन टेन आपको आगे मिल जाता है, ठीक है।
हम्म, ठीक है। तो इतनी सारी चीजें राकेश भाई ने एक बार में बता दी हैं कि आप लोगों को इस बाइक के अंदर ऑफर करी जा रही हैं। ये वो चीजें हैं जो इस सेगमेंट में किसी भी बाइक में नहीं देखने को मिलेंगी। अगर आप लोग को ऐसा लग रहा है कि 125 सीसी की बाइक है, बाकी भी बाइक्स होती हैं कम्यूटर बाइक की तरह है, ऐसा नहीं है, क्योंकि पावर कितनी है इस बाइक की, जरा ये बताइए।
14.5 bhp की पावर है, 12 न्यूटन मीटर टॉर्क है।
ठीक है, तो पावर भी बहुत जबरदस्त है, ऐसी पावर है जो तकरीबन दो डेढ़ सौ से ऊपर की बाइक्स में अक्सर आप लोगों को देखने को मिलती है। बाइक के अंदर कोई हीटिंग इश्यूज तो नहीं रहेगा? केटीएम की बाइक है, ठीक है,
नहीं, हीटिंग की इश्यूज कुछ भी नहीं है। सिंगल रेडिएटर फैन है, कर्व रेडिएटर है, एयर इंटेक काफ़ी अच्छा है।
ठीक है,
अच्छे इन्होंने फेयरिंग्स दिए हैं कि राइडिंग के दौरान अगर आप स्पीड में भी चलते हैं ऑटोमेटिकली एयर से भी ठंडा करता है engine को कूलेंट के हिसाब से।
हम्म, ठीक है,
तो रेडिएटर को जो स्पेस है वो काफ़ी अच्छा मिलता है हमें, नॉर्मल रेडिएटर से ज़्यादा अच्छा।
ठीक है। ठीक है, तो एयर कूल्ड इसके अंदर आप लोग को बेहतर रहता है, मतलब आप लोग को इंटेक्स अच्छे मिलते हैं, जिससे आप लोग को टेक्नोलॉजी बेहतर हो जाती है, आप लोग के इंजन ठंडा रहता है, आपके दिमाग की तरह थोड़ा सा ठंडा रहेगा, समझ रहे हैं आप लोग। तो मैंने बताया कि इसके अंदर आप लोग को 125 सीसी का इंजन मिलता है, पावरफुल इंजन है। कितने कलर ऑप्शन के अंदर आते हैं राकेश भाई?
किस इसमें दो कलर्स आते हैं, एक आपका ये ब्लू ब्लैक और ब्लू ऑरेंज, और एक आपका आता है ऑरेंज ब्लैक।
ठीक है, तो दो कलर ऑप्शंस आते हैं। इस बाइक में सिंगल वेरिएंट ही आता है, सिंगल वेरिएंट आता है और आप लोग को इसके अंदर स्विचेबल ब्रेकिंग सेटअप भी मिल जाता है।
हाँ, आरसी स्विचेबल एबीएस मिल जाता है।
ठीक है, स्विचेबल एबीएस भी मिल जाता है। तो टॉप features अगर पांच बात करें, टॉप हाईलाइट्स की अगर पांच पॉइंट्स में बात करें तो क्या होंगे?
हाँ, पहले तो इसकी जो है अपसाइड डाउन फोक्स, ठीक है, रेडियल टायर्स, अट्रैक्टिव लुक RC eight जो, ठीक है, क्लिप ऑन हैंडल बार्स, इसका जो लिक्विड कूलिंग इंजन है, प्लस इसका जो ये आपका एर्गो सीट हाइट जो है, एर्गोनॉमिक्स जो है, ये आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। और ब्रेकिंग वगैरह काफी अच्छी मिलती है, डुअल डिस्क मिल रही है, स्विचेबल एबीएस भी बाइक के अंदर ऑफर किया जा रहा है। अब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर लोग काफी ज्यादा जाना चाहते हैं कि इसके अंदर क्या चीजें मिलती है। देखिए एलसीडी है, नई नई नेगेटिव डिस्प्ले इसके अंदर मिलता है और इसके अंदर कोई कनेक्टिविटी features तो नहीं मिलते हैं, कोई कनेक्टिविटी features नहीं मिलते हैं, टर्न बाय टर्न नेविगेशन वगैरह भी नहीं मिलता है, क्योंकि स्पोर्ट्स कैटेगरी की मोटरसाइकिल है, टूरिंग नहीं है।
हम्म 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 नहीं, इसके अंदर कुछ नहीं। हम्म
टूरिंग में जब आएंगे तब उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि आज हम लोग सारी बाइक्स के बारे में कवर करने वाले हैं, जितने भी सेगमेंट केटीएम के अंदर आते हैं, चाहे वो नेकेड हो, सुपर स्पोर्ट्स हो या फिर ट्रैवल कैटेगरीज हो। तो इसकी प्राइस की अगर बात करते हैं तो क्या प्राइस है?
इसकी प्राइस जो है आपकी two lakh eighteen thousand five hundred on road,
ठीक है, दो लाख अट्ठारह हजार रुपए की पड़ेगी कम से कम डाउन पेमेंट।
कम से कम डाउन रोड थर्टी फाइव थाउजेंड।
पैंतीस हजार रुपए में इस बाइक को घर ले जा सकते हैं। कोई ऑफर वगैरह चल रहे हैं इसके अंदर?
हाँ, वही five year extended warranty, bike cover, gloves, ये सारे ऑफर में चल रहे हैं।
ठीक है, तो लिमिटेड ऑफर्स ही हैं, बट आप लोग ओवर ओवर द काउंटर जब आते हैं तो आप लोगों को काफी सारी चीजें बताई जाएंगी और दिखाई जाएंगी क्या इसके अंदर मिलता है। तो ये तो बात हो गई KTM RC 125 के बारे में, लेकिन अब कौन सी बाइक के बारे में बात करने वाले हैं?
हम्म हम्म अब हम Duke 200 के बारे में बात करते हैं।
तो आइए Duke 200 की तरफ देखते हैं, जो कि एक आइकॉनिक बाइक है, लोग बहुत ज्यादा पसंद करते हैं।
जैसे कि आप सामने
200 सीसी में ये बाइक आती है ड्यूक की तरफ से, तो क्या खासियत है इसकी बाइक राकेश भाई?
इसके दो चार खासियत जो सबसे ज़्यादा है, पावर टू वेट रेशियो इसका काफ़ी अच्छा है, लाइट वेट चेसी है, स्प्लिट चेसी है, ब्रेक्स काफ़ी अच्छे, जो मैंने आपको आरसी में भी लास्ट टाइम बोला था, सेम ब्रेक्स हैं, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है।
हम्म, ठीक है,
इस सेगमेंट में सबसे ज़्यादा पावरफुल बाइक मिल जाती है। लाइट वेट 25 bhp का पावर मिलता है, 19.2 का टॉर्क मिलता है।
कितनी पावर मिल रही है? ठीक है,
तो 0 टू 100 जस्ट 9.2 सेकेंड में ये बाइक टच कर जाती है। और साढ़े तेरह लीटर का इसमें आपको मेटल फ्यूल टैंक मिलता है, ठीक है, एबीएस फाइबर मिलता है।
ठीक है,
तो इसकी जो क्वालिटी और बिल्ड क्वालिटी वगैरह वो काफ़ी अच्छी है। 43 एम एम के अपसाइड डाउन फोक्स मिलते हैं, पीछे आपको आ, जो रेडियल टायर्स मिल जाते हैं, एल्यूमिनियम स्विंगारम मिल जाता है जो काफ़ी लाइट वेट है।
हम्म, ठीक है,
और बाइक का जो एर्गोनॉमिक्स है, एक नेकेड स्ट्रीट बाइक है, सिटी में आप आराम से निम्बल तरीके से लाइट वेट है, आराम से इसकी जो सिटी में जो एक कॉर्नरिंग स्पीड है वो भी काफ़ी अच्छी है इसकी। और पूरी बाइक में एलईडी कंसोल है। ये एक्चुअली Duke 200 का ये थर्ड जनरेशन है, जिसमें आपको एलईडी हेडलैम्प मिल जाता है।
अच्छा। ठीक।
इससे पुराने वाले में जो था, इसमें एलईडी हेडलैम्प नहीं था, उसमें सिर्फ़ हेलोजन था।
हेलो ठीक है।
और उससे पुराना वाला तो आपको पता ही है, वो पूरा लुक ही चेंज था, जो जो वरुण धवन के टाइम पे जो बाइक आई थी, उसको हम फ़र्स्ट जनरेशन बोलते हैं।
ठीक है ठीक है। तो ये थर्ड जनरेशन मॉडल है ड्यूक 200 का।
ठीक है? हाँ।
इसके अंदर आप लोग को डिस्क वाली ब्रेकिंग मिलती है डुअल डिस्क मिल जाती है स्विचेबल एबीएस इसके अंदर भी मिल रहा है।
हम्म। हाँ। स्विचेबल इसके अंदर भी है। हाँ।
और इस बाइक के अंदर टैंक कैपेसिटी कितनी बताई?
Thirteen point five litre.
13.5 litres की फुल कैपेसिटी मिल रही है। काफ़ी लाइट वेट मोटरसाइकिल है। सिटी वगैरह के लिए अगर कंसीडर कर रहे हैं तो 200 सीसी के लिए ही जाइएगा। 390 के लिए थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है बट चॉइस के ऊपर आपके डिपेंड करता है। अगर आप लोगों को वो कंफर्टेबल है तो आप लोग उसके लिए भी जा सकते हैं बट 200 सीसी सिटी के लिए ज़्यादा बेटर रहती है। और इसके अंदर features कौन से मिलते हैं राकेश भाई?
सेम वही आपका जो उसमें मिलता है आपको स्विचेबल एबीएस वगैरह मिल जाता है।
ठीक है।
आपको आ, क्या कहते हैं स्पीड जो है आप उसमें क्या एवरेज आ रहा है वो सारा डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं।
ठीक है।
एक्चुअल फ्यूल कॉस्ट देख सकते हैं।
ठीक है।
D O H C engine मिलता है आपको 25 पी एस वाला जो इस कैटेगरी का सबसे पावरफुल engine कहा जाता है।
ठीक है।
ठीक है?
और डिस्प्ले वगैरह इसके अंदर डिजिटल ही मिल रहा है?
डिजिटल ही मिलता है।
ठीक है, डिजिटल मिल रहा है और कोई कनेक्टिविटी फीचर इसके अंदर नहीं मिलता है।
हाँ। नहीं है कनेक्टिविटी features वगैरह नहीं है।
तो कनेक्टिविटी फीचर नहीं मिलता है बट डिजिटल डिस्प्ले मिलता है यहाँ पर आप लोग को।
हाँ। आपको जितनी भी बेसिक चीज़ें वो सारी चीज़ें इस बाइक में मिल जाता है रेडियल टायर्स मिल जाते हैं।
हम्म, ठीक है।
इसमें और 390 के जो टायर सेक्शंस जो है बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम है तो स्टेबिलिटी रोड प्रेजेंस काफ़ी अच्छा मिल जाता है इस बाइक का बाइक का compare to other braking quality बहुत अच्छी है क्योंकि फोर piston कैलिपर ब्रेक्स इसमें भी आपको मिल जाते हैं तो ये भी इस सेगमेंट में सबसे अच्छी चीज़ है, ठीक है।
ठीक ठीक है। हम्म पूरी एलईडी लाइटिंग सेटअप आ रहा है पूरी बाइक।
और दूसरी चीज़ हाँ पूरे एलईडी लाइट सेटअप आ रहा है।
पूरी एलईडी लाइटिंग सेटअप आ रहा है यूएसडी फ्रंट सस्पेंशन मिल रहे हैं यूएसडी मिल रहा है और पीछे आपको मोनोशॉक मिल रहा है एडजस्टेबल होगा।
हाँ हाँ। मोनो सस्पेंस नहीं टेन स्टेप अपना वो है एडजस्टेबल है हाइट को ऊपर नीचे कर सकते हैं आप।
एडजस्टेबल नहीं। ठीक है। ठीक है हाइट एडजस्टेबल कर सकते हैं आप लोग मोनोशॉक सस्पेंशन के पीछे से।
हाँ।
बाकी टायर साइजेस क्या हैं? ट्यूबलेस टायर ही मिल रहे हैं।
ट्यूबलेस टायर्स हैं, पीछे 150 देन आगे 110 आपको मिल जाता है 17 इंचेस के व्हील साइज़ के साथ।
ठीक है। ठीक है, अब Duke 200 है, थोड़ी सी अफोर्डेबल भी होती है और बाइक के अंदर आप लोग ये समझते हैं कि थोड़ा सा माइलेज ज़्यादा मिलता है तो कितना माइलेज मिल सकता है?
अगर आप इस पे माइलेज क्लेम करना चाहते हैं तो हाईवे पे 40 प्लस आराम से ये माइलेज क्लेम करती है।
ठीक
सिटी में 35 प्लस आराम से इजी क्लेम करती है।
ठीक है।
लॉन्ग राइड्स आप इजी कर सकते हैं, आराम से 115 120 पे इजी क्रूज कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ किफ़ायती काफ़ी है ये अपने अपने बजट के अंदर, क्योंकि आप अगर रॉयल एनफील्ड देख रहे हैं क्लासिक वगैरह देख रहे हैं तो उससे R one five M T fifteen देख रहे हैं, उसी सेगमेंट में आपको एक टू हंड्रेड सी की बाइक मिल जाती है, वो भी के टी एम के साथ।
ठीक है ठीक है तो कलर ऑप्शंस कितने आते हैं और क्या प्राइस है?
इसमें इसमें दो कलर ऑप्शन आते हैं, एक आपका हो गया, क्या कहते हैं ऑरेंज ब्लैक एंड आप, एक आपका होता है सिल्वर मेटेलिक दो कलर ऑप्शन सिल्वर मेटेलिक हाँ।
ठीक है। हम्म। ठीक है, एक ऑरेंज ब्लैक और सिल्वर मेटालिक दो कलर इसके अंदर आते हैं, एक हमारे सामने खड़ा है, एक आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। बाकी बात करें प्राइसिंग की तो क्या प्राइस है इसका?
इसका जो ऑन रोड प्राइस जो नोएडा है three lakh thirty one thousand five hundred है, और बाकी इसके अंदर हेलमेट का ऑफर चल रहा है अभी, अगर आप इस मंथ लेते हैं साढ़े पाँच हज़ार रुपये का हेलमेट का ऑफर इस बाइक के साथ है।
ठीक है।
K T M branded five year extended warranty है, वन ईयर आर एस ए है, प्लस बाइक कवर ग्लव्स है और हल्का फुल्का नेगोशिएबल प्राइस भी है।
ठीक है। ठीक है।
तो अभी इस बाइक पे ऑफर चल रहे हैं काफ़ी अच्छे।
ठीक है, और हमेशा की तरह मिनिमम डाउन पेमेंट क्या रहेगी?
इसकी मिनिमम डाउन पेमेंट फोर्टी।
सिर्फ फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में KTM की आप लोग Duke 200 ले जा सकते हैं। बाकी ऑफर बता दिए हैं राकेश भाई ने क्या मिल रहे हैं, पाँच हज़ार का हेलमेट है वो आप लोग को मिल रहा है, ग्लव्स मिल रहे हैं, बाकी आप लोग को जो ऑफर बता दिए गए हैं कि इसके अंदर आप लोग को एक्सटेंडेड वारंटी वगैरह मिल जाती है, ये सारी चीजें आप लोग को मिल जाती है।
हाँ।
अब चलते हैं अपनी अगली बाइक की तरफ। कौन सी है हमारी अगली बाइक?
अगली बाइक हम देखते हैं Duke 250।
ठीक है, तो Duke 250 आ चुकी है हमारे सामने, ये नया मॉडल है इसका।
हाँ, ये इसका 2024 मॉडल है और कंपेयर टू ओल्डर वर्जन इसमें काफ़ी अपडेट्स किए गए हैं।
ठीक है, तो क्या अपडेट्स हैं, इसी से शुरुआत करते हैं 2024 मॉडल के अंदर।
काफ़ी 2024 मॉडल के अंदर जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था Duke 390 जो आपने देखा था तो उसमें पूरा सेटअप चेंज था, सेम वही सेटअप इसके अंदर भी पूरा चेंज है, engine चेंज है, बाइक पूरी चेंज है।
ठीक है। हम्म।
इसके अंदर जो कुछ हाईलाइट्स मैं आपको बता देता हूँ, इसके अंदर क्विक शिफ्टर एड ऑन कर दिया गया है, क्लचलेस जिसे हम बोलते हैं।
अच्छा। हम्म।
इसके अंदर भी आपको 390 की जैसा, प्रीवियस 390 की जैसा आपको राइड बाय वायर मिल जाता है।
राइट बाय
फ्यूल इफिशियंसी के लिए आपको 15 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, काफ़ी बड़ा है।
जो कि काफी बड़ा है ढाई सौ सीसी के हिसाब से।
और इसमें भी सेम आपको पीछे वाला ब्रेक आपको ज़्यादा हैवी मिल जाता है, टेन एम एम ज़्यादा बड़ा मिलता है आपको।
हम्म।
प्लस टायर्स इसके अंदर काफ़ी अच्छे टायर्स एम आर एफ के डाले गए हैं, स्टील ब्रेस, इसकी रेडियल टायर इसकी ग्रिफिंग काफ़ी अच्छी है compare to older version.
ठीक है। ठीक है।
Then seat height और ग्राउंड क्लियरेंस को अपग्रेड किया गया है, सीट हाइट को कम किया गया है।
कितना ग्राउंड क्लियरेंस होगा इस बाइक का?
183 ग्राउंड क्लियरेंस एंड सीट हाइट 800 mm है, सिमिलर टू 390। ठीक है,
ठीक है, तो उतना ही आप लोग को सीट हाइट और ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है जो 390 सीसी ड्यूक के अंदर मिलता है।
हाँ।
बाकी बाइक के अंदर काफी सारी चीजें चेंजेस हैं
और और इंटरनली इसमें आपको मीटर के अंदर turn by turn navigation, Bluetooth connectivity, ये चीज़ इसके अंदर ऐड ऑन कर दी।
नई ऐड करी गई है, तो इसके अंदर कनेक्टिविटी features मिल रहे हैं, ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, मोबाइल ऐप से कनेक्ट कर सकते हैं।
हाँ। हाँ हाँ, मोबाइल ऐप से कनेक्ट कर सकते हैं, turn by turn navigation app purchase करना पड़ता है, मंथली उसका चार्जेस लगता है।
ठीक है, क्या चार्जेस लगते हैं?
आप 450 के आसपास है ईयरली के आसपास, कोई ज़्यादा चार्जेस नहीं है।
अच्छा, बहुत ही नॉमिनल से चार्जेस हैं जो आप लोग बाइक।
और टर्न बाय टर्न इसमें आप नेविगेशन, फ़ोन वगैरह रिसीव कर सकते हैं, सॉन्ग्स वगैरह चेंज कर सकते हैं, ये सारी बेसिक सी चीज़ें हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर काफी सारे कंट्रोल्स भी दिख रहे हैं हम लोग को इसके हैंडल पे।
हाँ, ये ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी के कंट्रोल्स हैं, सॉन्ग्स को आप पॉज प्ले कर सकते हैं, प्लस यहाँ पे आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट आपको मिल रहा है, प्लस यहाँ पे आपको पार्किंग इंडिकेटर्स का स्विच भी मिल जाता है।
अच्छा, ठीक है। हम्म।
तो ये सारी चीज़ें इसमें आपको upgrade compare to older 250 मिल जाता है, सारे सारे चीज़ें चेंज।
साइड मिरर भी चेंज हो चुके हैं पहले के मुकाबले, तो साइड मिरर भी चेंज हो चुके हैं। बाइक के अंदर पूरा एलईडी लाइटिंग सेटअप मिलता है, फ्रंट में यूएसडी और रियर में आप लोग को मोनोशॉक सस्पेंशन मिल रहा है जो कि साइड में हो चुका है अब।
और थोड़े बहुत थोड़े बहुत चेंजेस engine में भी है।
ठीक है,
वन बी एच पी पावर बढ़ाया गया है, वन टॉर्क बढ़ा हुआ है। पहले वाले में जो था आपको जो टॉर्क मिल रहा था वो ट्वेंटी फोर का था, अब ट्वेंटी फाइव कर दिया है। पहले वाले में बी एच पी थर्टी थी, अब थर्टी वन कर दिया है। और सेम वही वाला engine कर दिया है जो आपने थ्री नाइन्टी में मैंने आपसे कहा था कि लीनियर engine कर दिया है।
ठीक है, इकतीस बी एच मिल रहा है। बिल्कुल।
कुछ हज़ार, चार हज़ार आरपीएम के बाद ही इसके अंदर पावर आपको फील मिलेगा ताकि हाँ हम्म हाँ हाँ
ठीक है। सिटी कंपैटिबल रहेगा, आप लोग को पावर जो है थोड़ी सी ऊपर से मिलती है मतलब इनिशियली इतना पावर ना मिले ताकि आप लोग ट्रैफिक में ना चला पाए या हीट करे या आप लोग को बार बार क्लच या गियर चेंज करने पड़े, वो सारी चीज़ें इसके अंदर बेहतर हो चुकी है पहले के मुकाबले।
हम्म।
Engine ट्यूनिंग भी है, पावर भी बढ़ चुकी है बाइक के अंदर, कॉस्मेटिकली अपडेट्स भी आ चुके हैं। कलर वाइज अगर बात करते हैं तो क्या कलर नए ऐड करे गए हैं?
इसमें तीन कलर आते हैं, एक आपका वाइट ऑरेंज, एक आपका ब्लैक ऑरेंज, एक आपका ब्लू ब्लैक।
ठीक है, तो तीन कलर इसके अंदर आ चुके हैं। हाल ही में ब्लू वाला कलर भी इसके अंदर ऐड किया गया है, तो तीन कलर इसके अंदर आ चुके हैं।
हाँ हाँ हाल ही में।
एलईडी लाइटिंग सेटअप मिल रहा है, काफी सारे फीचर इसके अंदर मिलते हैं, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और इसका कलर डिस्प्ले मिलता है, टीएफटी डिस्प्ले मिलता है।
नहीं, टीएफटी डिस्प्ले नहीं है इसके अंदर, नहीं नहीं, इसके अंदर एलसीडी डिस्प्ले है, ब्लैक एंड व्हाइट।
ठीक है, इसके अंदर एलसीडी डिस्प्ले मिलता है और इसके अंदर कनेक्टिविटी लेकिन मिल रही है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल रही है और टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी इसके अंदर मिल रहा है।
हाँ।
यहाँ पर कंट्रोल्स भी इसके दिए गए हैं, हज़ार लाइटिंग का भी ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है।
हम्म।
तो ये काफी सारी चीजें इसके अंदर दी जा रही हैं। अब बात करते हैं प्राइसिंग की, क्या प्राइस है भाई?
प्राइसिंग इसका नोएडा का आपका है आपका two lakh seventy eight thousand on road.
ठीक है,
और सेम इसमें भी आपको Offers मिल रहे हैं, आपको हेलमेट वाला हो गया, extended warranty, bike cover, gloves, और ये लिमिटेड ऑफर है सिर्फ इस मंथ के लिए अगर आप परचेस करते हैं बाइक।
ठीक है।
और बाकी थोड़ा बहुत नेगोशिएबल भी है, और आप इस बाइक को आराम से सिक्सटी थाउजेंड तक का, six fifty five to sixty thousand down payment पर आप ले जा सकते हैं।
तो अगर आप लोग सेक्टर आठ नोएडा में आते हैं तो क्या ये बाइक कस्टमर्स को टेस्ट राइड के लिए मिलेगी?
टेस्ट राइड भी अवेलेबल है।
ठीक है, तो टेस्ट राइड के लिए भी ये नया मॉडल अवेलेबल है, आप लोग आइए यहाँ पर टेस्ट राइड भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें हो गई इस बाइक के बारे में। आप कौन सी बाइक देखने वाले हैं?
अब हम थ्री नाइन्टी पे जाते हैं जो इसका
अब चलते हैं 390 के ब्लू वाले कलर पर चलते हैं।
ब्लू वाले कलर पे।
ठीक है, ब्लू वाले कलर पर आते हैं। यहाँ पर दो कलर खड़े हैं 390 के, यहाँ पर एक ऑरेंज कलर खड़ा है, यहाँ पर एक ब्लू कलर खड़ा है जिसके अलॉय व्हील्स आप लोग को ऑरेंज मिल जाते हैं। तो 390 की अगर बात करें राकेश भाई, कैसी बाइक है, कौन लोग प्रेफर करते हैं, क्या खासियत है इसकी, यूएसपी क्या है?
हम्म। थ्री नाइन्टी सबसे बड़ी खासियत तो ये है कि लाइट वेट एंड पावरफुल है। ये इसका सबसे पहला यूएसपी है जो इस बाइक को अदर जो लोग खरीदते हैं सिटी में चलाने के लिए, जिनको पावर बहुत अच्छा चाहिए और जिनको एकदम से इंस्टेंट एक्सेलरेशन चाहिए, उनके लिए सबसे पहली बाइक यही पसंद होती है, क्योंकि इसके अंदर पावर आपको काफ़ी अच्छा मिलता है।
ठीक अच्छा, ठीक है, हम्म हम्म ठीक है,
जो इसका लुक एंड एर्गोनॉमिक्स है वो आपका नेकेड स्ट्रीट है, एयर इंटेक्ट अच्छा है, सिटी में ईजी टू निम्बल कर सकते हैं विद पावर के साथ।
हम्म ठीक है,
टायर्स में रेडियल टायर्स यूज हुए हैं, प्लस इसके अंदर जो आपको पावर मिल जाता है फोर्टी सिक्स बी एच पी का पावर है, जो मुझे लगता है इस सेगमेंट में किसी बाइक में नहीं है इस प्राइस टैग में।
अच्छा, सेगमेंट में नहीं मिलता है, ठीक है।
और इस
और ये पावर सिर्फ फिगर वाइज ही ज्यादा नहीं है, जब आप इस बाइक को चला कर देखें तो आप चीज फील भी कर पाएंगे कि इसके अंदर कितनी पावर मिल रही है।
हाँ।
और इसी के लिए अपनी पावर परफॉर्मेंस के लिए केटीएम जानी जाती है। तो बिना टेस्ट राइड करे बाइक को लीजिएगा, टेस्ट राइड में भी अवेलेबल होंगे, अवेलेबल है।
इसकी भी अवेलेबल है इसकी टेस्ट और इसकी जो features वगैरह है, ट्रैक्शन कंट्रोल है, कॉर्नरिंग एबीएस है, क्विक शिफ्टर है, राइट बाय वायर है, स्पीड कंट्रोल है, लॉन्च कंट्रोल है।
हम्म
बाकी इसके अंदर type C charging port, parking indicator, riding modes भी है, ट्रैक, रेन और स्ट्रीट तीन मोड्स भी हैं इसके अंदर, स्विचेबल एबीएस भी है, स्लीपर क्लच है, क्विक शिफ्टर है, कर्व रेडिएटर दिया है विद डुअल रेडिएटर फैन है, अपने हिसाब से जैसा इसका engine उस हिसाब से engine को ठंडा करने के लिए उस हिसाब से इसको कूलिंग सिस्टम भी दिया गया है।
riding modes भी मिल रहे हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
प्लस दोनों ही सस्पेंशन आगे पीछे के एडजस्टेबल है, आप अपने हिसाब से सॉफ्ट एंड हार्ड कर सकते हैं। अगर आप ट्रैक पे हैं तो आप हार्ड करके चलिए, अगर आप थोड़ा सॉफ्ट रोडिंग रोड्स पे कॉलोनी में है जहाँ रोड ख़राब है तो वहाँ आप अपने हिसाब से सॉफ्ट भी कर सकते हैं, जो आपको कॉर्नरिंग में ट्रैक में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलता है इससे।
हम्म। ठीक है।
तो ये ये भी है, एडजस्टेबल क्लच एंड ब्रेक्स भी है इसके अंदर। प्लस इसमें आपको आ, क्या कहते हैं, जो टायर्स हैं वो फुल्ली रेडियल ट्रैक वाले टायर मिलते हैं मेटज़ेलर के, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है।
ठीक है।
बाकी सिमिलर बिल्कुल 250 जैसा ही है। फ्यूल टैंक आपको 15 लीटर का मिल रहा है, व्हील साइज वगैरह वही सेम है, 17 इंचेस के बोथ हैं, पीछे 150 आगे वन टेन।
ठीक है।
बाकी ब्रेक्स भी दोनों के सेम ही है।
ठीक है।
आपके पास ऑप्शनल मिलता है कि आप चाहे तो अगर आपको बेटर ब्रेकिंग चाहिए इससे भी तो आप सिंथेटिक ब्रेक पैड्स भी डलवा सकते हैं, जिसकी कॉस्टिंग थोड़ी ज़्यादा होती है 2800, बट इससे भी बेटर होते हैं, तो ये ऑप्शनल है आपके ऊपर।
अच्छा। ठीक है। तो इसके अंदर हमने देखा कि काफी सारे features ऐसे मिल रहे हैं जो आप लोग को बहुत ज्यादा प्रीमियम बाइक्स के अंदर मिलते हैं, आपके ट्रैक बेस्ड बाइक के अंदर मिलते हैं।
हम्म।
तो इसके अंदर काफी features मिल रहे हैं। तो अगर आप 390 सीसी में सबसे ज्यादा फीचर वाली और सबसे ज्यादा पावर वाली बाइक चाहते हैं, दो चीजों में अगर डिफाइन किया जाए, सबसे ज्यादा पावर सबसे ज्यादा फीचर, तो वो KTM Duke 390 है, क्योंकि इसके अंदर वो सारे features मिलते हैं जो आप लोग डे टू डे लाइफ में या फिर ट्रैक वगैरह में भी यूज कर सकते हैं, और ऑफ रोडिंग में लिए आप लोग स्विचेबल एबीएस वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फीचर में कोई कमी नहीं है। इसके अंदर आप लोग कलर डिस्प्ले मिल रहा है, ठीक है, तो टीएफटी डिस्प्ले है, 5 इंचेस का कलर डिस्प्ले मिल रहा है, कनेक्टिविटी इसके अंदर
कलर डिस्प्ले टीएफटी डिस्प्ले मिल रहा है फाइव इंच का, Bluetooth connectivity, turn by turn navigation वगैरह वो सारी चीज़ें हैं इसके अंदर।
तो सारे features मिल रहे हैं, कनेक्टिविटी भी है, टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी है, बड़ा डिस्प्ले भी है, और बाइक इजी है, कंफर्टेबल है, निम्बल है, सिटी में भी राइड कर सकते हैं और आप लोग हाईवे पर भी इसको इजीली क्रूज कर सकते हैं। तो अब ये बात हो गई इसके यूएसपी की। लोग बहुत डरते हैं 390 सीसी लेने के अंदर कि उसके अंदर बहुत ज्यादा हीटिंग इश्यूज होते हैं। तो एक बार क्या मिथ को आप डिबस्ट करना चाहेंगे, क्या है प्रॉब्लम?
ये गलत है। देखिए, पहली चीज़ तो डिपेंड करता है कि हम इसको किस इलाके में चला रहे हैं, किस कंडीशन में चला रहे हैं, हम रोड पे चला रहे हैं या ट्रैफिक में चला रहे हैं।
ठीक है। हम्म,
ये बाइक बेसिकली हाईवेज के लिए होती है, तो अगर जब तक आप इनको हाईवेज पे चलाएंगे तो आपको लगेगा, पर सिटी में थोड़ा बहुत हीट तो होगा ही क्योंकि हैवी engine है 390 सीसी का।
बिल्कुल, 390 सीसी का engine है।
बट हाँ, कंपनी ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा हीट फील हो रहा है।
हम्म,
कंपनी ने क्या किया है कि दो रेडिएटर फैन दिए हैं विद कर्व रेडिएटर दिए, जो बेसिकली हमारे सुपर बाइक्स में यूज होते हैं।
बिल्कुल।
नॉर्मल बाइक्स अगर आप देखेंगे 5 लाख से नीचे की तो ऑलमोस्ट सब में रेक्टेंगल रेडिएटर ही लगे हुए हैं, बट इसमें क्या है कि कर्व रेडिएटर दिया गया है जो इसकी हीटिंग को काफ़ी कम करता है और engine को भी रिलायबल रखता है, लॉन्गर लाइफ ड्यूरेबिलिटी। और कूलेंट का जो भी सिस्टम है इसका वो भी काफ़ी अच्छा है। आप अपने हिसाब से भी आप कूलेंट भी डलवा सकते हैं जो आपको ब्रांड अच्छा लगे।
ठीक है।
बाकी इसकी कोई ऐसी ज़्यादा हीटिंग इश्यूज नहीं है, आप इसे अगर मोस्टली हाईवेज के लिए सेलेक्ट करें तो ज़्यादा बेटर है।
ठीक है, तो हाईवे के लिए ज़्यादा सूटेबल बाइक है। बाइक के अंदर आप लोगों को दो चीज़ें ऐसी मिलती हैं जो कि बहुत ही काम की हैं। अगर आप हाईवे पे चलाते हैं तो इसके अंदर आप लोगों को कूलेंट डलता है तो हीटिंग इशूज नहीं होने वाले हैं, क्योंकि वो ठंडा रखने का काम ही उसका है।
पहले के ज़माने की बात अलग थी कि आप लोग को बहुत ज़्यादा हीटिंग मिलती थी या जो भी था। अब बाइक बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुकी है, चीज़ें नई ऐड हो चुकी हैं, नई टेक्नोलॉजी आ चुकी है। रेडिएटर रेडिएटर का जो शेप है वो भी इस तरीके से डिज़ाइन कर दिया गया है कि एयर इंटेक बढ़िया रहे और आप लोग का इंजन जो है वो ठंडा रहे। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर मिल रही हैं। तो हीटिंग इशूज की जहाँ पर बात होगी तो वहाँ पर आप लोग इग्नोर कर दीजिएगा उसको और आके खुद चला के देखिएगा, फिर एक्सपीरियंस करके आप लोग डिसाइड करिएगा। बाकी माइलेज की बात करें तो क्या माइलेज मिल रहा है सिटी को?
माइलेज इसका in highway thirty one thirty two in city twenty ये मेरा ये मेरा वो नहीं है, ये कस्टमर्स का एक्सपीरियंस है जो कस्टमर शेयर करते हैं।
ठीक है, पच्चीस सिटी में। बिल्कुल कस्टमर रिपोर्टेड है। ठीक है, कस्टमर रिपोर्टेड है, ये कोई कंपनी क्लेम वाला ज्यादा वाला माइलेज नहीं है ये, बल्कि रोज कस्टमर जहां पर विजिट करते हैं, सर्विस के लिए भी आते हैं, तो वो लोग बताते रहते हैं कि कितना माइलेज मिल रहा है, कम ज्यादा जो भी होता है वो राकेश भाई को पता रहता है।
हम्म।
अब इस बाइक को खरीदना है तो कितना प्राइस देना पड़ेगा, कितना पॉकेट पर असर आने वाला है?
कम से कम अगर आप इसे फाइनेंस कराते हो तो सेवेंटी टू एटी थाउजेंड।
ठीक है, कम से कम डाउन पेमेंट आप लोग सत्तर से अस्सी हजार रुपए देके इस बाइक को ले जा सकते हैं।
और अगर आप सिविल बहुत अच्छा है, आपका प्रोफाइल बहुत अच्छा है, सैलरी और बैंकिंग वगैरह काफ़ी अच्छी है, तो आप कम से कम डाउन पेमेंट फिफ्टी सिक्सटी पे भी ले जा सकते हैं।
हम्म। तो पचास साठ हजार रुपए में तीन सौ नब्बे ड्यूक आप लोग को मिल सकती है। क्या प्राइस है, कितने वेरिएंट्स आते हैं, क्या कलर ऑप्शन है?
इसमें सिंगल वेरिएंट ही आता है, दो कलर आते हैं इसके, एक ऑरेंज एक ब्लू।
ठीक है, ठीक है,
देन इसमें जो है आपका जो प्राइस जो है इसका three lakh sixty eight thousand Noida on road है।
ठीक है,
और इसमें आप आराम से साठ सत्तर हज़ार डाउन पेमेंट दे के आप आराम से पाँच साल तक ई एम आई बनवा सकते हैं इसमें।
ठीक है। और ईएमआई का अमाउंट क्या रहेगा अप्रोक्सीमेटली अगर फिगर की बात करें तो?
ई एम आई का अराउंड आप
तेरह चौदह हजार, तेरह चौदह हजार के आसपास।
आप चाहे तो लाख रुपए डाउन पेमेंट करके आप साढ़े छः सात हज़ार भी बनवा सकते हैं, पाँच साल भी बनवा सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपकी प्रोफाइल पे।
वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बिल्कुल केस टू केस डिफर करता है, कितना डाउन पेमेंट दे रहे हैं, कितनी ईएमआई बनवा रहे हैं, कितने साल की बनवा रहे हैं, टेन्योर क्या है, वो सारी चीजों पर डिपेंड करता है। बाकी आइए, राकेश भाई का नंबर है डिस्क्रिप्शन में, फोन करिए, बात करिए, क्वेरी करिए, बाइक के बारे में पता करिए, अवेलेबल है। और वेटिंग पीरियड की अगर बात करते हैं राकेश भाई, क्या वेटिंग पीरियड है एवरेज सारी bikes?
Waiting period average average waiting period अगर बाई चांस मेरे पास हमारे पास अवेलेबल नहीं है तो max ten days,
हम्म maximum ten days में आप लोगों को KTM की बाइक मिल जाएगी।
but कोशिश है कि बाइक्स अवेलेबल रहती है हमारे पास।
बिल्कुल। और कोई ऐसा भी होता है कि वॉकिंग कस्टमर आता है, बाइक लेके चला जाता है, ऐसा भी होता है आपके यहाँ?
तो हाँ, ऐसा बहुत होता है।
ठीक है, तो स्टॉक में भी बाइक्स अपने पास रहती है।
हाँ हाँ।
ठीक है, तो हम लोगों ने बात कर ली तीन बाइक्स के बारे में, आई थिंक चार बाइक के, तीन बाइक के बारे में बात करी, एक सौ पच्चीस आरसी के बारे में बात कर ली है, ड्यूक 200 के बारे में बात कर ली है, और हमारी 250 के बाद हम लोगों ने इसके बाद 390 के बारे में बात करी है।
थ्री नाइन्टी।
अब कौन सी बाइक बाकी है?
अब हम बात करते हैं आर सी टू हंड्रेड।
ठीक है,
तो बेसिकली नए वेरिएंट पे चल के बात करते हैं एक बार, वो ज़्यादा।
कट भाई थोड़ा सही है, आवाज धीरे कर लेंगे।